So hello everyone, without any wasting a time आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ wow skin science के इस vitamin c face cream का review. तो इसके बारे में मैंने बहुत ही पॉजिटिव review सुने थे और मैंने अभी तक wow skin science के कम से कम छः से सात प्रोडक्ट यूज़ किए हैं। That was superb. सभी के जो रिव्यूज़ हैं मैंने आपके साथ शेयर भी किए हुए हैं और वो सब काफ़ी अमेजिंग थे। But now this time I am using this, but इसका थोड़ा सा आ, मुझे प्रोज भी लगे एंड कॉन्स भी लगे, तो आज आपके साथ वीडियो में हॉनेस्टली मैं यही चीज़ बताने वाली हूँ। तो फर्स्टली हम बात करते हैं पैकेजिंग की। तो मैंने तो ये ट्यूब फॉर्म की पैकेजिंग परचेज़ की है, लेकिन बड़े वाला आता है टब कंटेनर में। तो पैकेजिंग की अगर बात करें बड़े वाले की तो वो काफ़ी लग्जूरियस है, मतलब इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है। एंड सेकेंड अगर हम बात करें प्राइसेस की तो ये छोटे वाली पैकिंग तो वन ट्रायल पॉइंट्स में स्पीटन से मिल गई। अगर आप ट्राई के लिए चाहते हैं तो आपको मिल जाएगी वहाँ से, any time wow skin science मिल जाते हैं प्रोडक्ट। बट कभी कभी ऐसा होता है कि शायद नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट टाइम रहते हैं। और बड़े वाली पैकिंग की अगर हम बात करें, इसका जो प्राइस है 500 से 550 में मिलेगा आपको किसी भी शॉपिंग वेबसाइट से। थोड़ा बहुत अप एंड डाउन हो जाता है। एंड इसकी जो क्वांटिटी रहती है वो रहती है फिफ्टी एम एल की। तो मुझे ऐसा लगता है प्राइजेस में ये थोड़ा सा अप टू बजट हो जाता है, एक नॉर्मल पर्सन की रेंज से थोड़ा बाहर हो जाता है क्योंकि क्वांटिटी कम है और अमाउंट ज़्यादा है। सेकंड अगर बात की जाए शेल्फ लाइफ की तो आपको तीन साल की शेल्फ लाइफ मिल जाती है। बट wow skin science के प्रोडक्ट का एक और बेनिफिट है कि इसके अंदर कुछ भी हार्मफुल नहीं डाला जाता, पैराबेन, पैथालाइट, सल्फेट फ्री होते हैं, डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड अप्रूव होते हैं, क्रुएल्टी फ्री होते हैं, कोई एनिमल टेस्टिंग नहीं की जाती, टॉक्सिक ट्वेंटी फ्री होते हैं। तो किसी भी तरह से यह हार्म नहीं करते। लेकिन कुछ प्रोडक्ट के अंदर कुछ एक इंग्रेडिएंट ऐसे होते हैं जो हर किसी के स्किन पर सूट नहीं करते, तो यूज़ करने से पहले एक पेस्ट टेस्ट हर किसी को कर लेना चाहिए। एंड अगर हम बात करें थर्ड की, इसके अंदर क्या चीज़ें डाली गई हैं कि हमारी कौन से स्किन वालों के लिए बेस्ट है, तो फर्स्टली आप देख लीजिए इसके अंदर यहाँ पर इसके फ्रंट साइड में मेंशन है, ऐसा ही आपको टब कंटेनर पर भी मेंशन मिल जाएगा। और यहाँ है कि इसका जो मेन की इंग्रेडिएंट है वो है विटामिन सी, जो कि यहाँ पर नेम में मेंशन है। सेकंड इसके अंदर है हाइलुरोनिक एसिड। विटामिन सी जो होता है वो मैंने आपको बहुत सी वीडियोस में बताया है, जब भी हमारे स्किन पर पैचेस हो जाते हैं या फिर हमारे स्किन पर सन रैशेज हो जाते हैं या फिर सनबर्न की वजह से डार्क स्पॉट्स हो जाते हैं, तो विटामिन सी हमारी स्किन को इवन टोन करने में काफ़ी हेल्प करता है। और हाइलुरोनिक एसिड जो होता है वो हमारी स्किन को स्मूथ एंड सप्पल बनाता है, साथ ही साथ हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है। तो इसके यही बेनिफिट्स होते हैं। और अगर बात की जाए और इंग्रेडिएंट की, तो यहाँ पर एक लंबी सी इंग्रेडिएंट लिस्ट इसके बैक साइड में मेंशन है। आपको ये इसकी वेबसाइट पर या फिर जहाँ से भी आप परचेज करेंगे इंग्रेडिएंट लिस्ट मिल जाएगी। अगर आपके स्किन पर कोई भी इंग्रेडिएंट इरिटेट करता है तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। एंड अब बात करते हैं इसके टेक्सचर की। जो इसका टेक्सचर है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है एंड वाइट कलर की ये क्रीम है, तो इसके अंदर कोई भी आर्टिफिशियल कलर एडिट नहीं की गए हैं। एंड फ्रेगनेंस की अगर बात करूँ तो फ्रेगनेंस इसके अंदर ऑरेंज की आती है, लाइक ऑरेंज पील करके जब हम खाते हैं तो सेम इसकी फ्रेगनेंस ऑरेंज की आती है।
अब मेन थिंग ये है कि इसको कौन सी स्किन वाले परचेज़ कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू माई स्किन, और इस टाइम जो वेदर चल रहा है मैं इसे यूज़ कर रही हूँ, तो समर का मॉइस्चर वाला वेदर चल रहा है, मतलब रेन रेनी सीजन होता है ना, चिपचिपा वेदर, वैसा वेदर चल रहा है, तो ये स्किन को थोड़ा ऑयली कर रही है। लेकिन जब मैंने इसे पहले लगाया था तो ये मेरी स्किन पर नॉर्मली सूट कर रही थी, बट टिल दिस टाइम ये स्किन को थोड़ा सा ऑयली कर रही है, बट अदरवाइज़ ये ऑल स्किन टाइप है। लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगी कि मोर देन ऑयली स्किन वाले इसे यूज़ ना करें, बट अगर मौसम ठीक है तो ये ऑल स्किन टाइप ही है। और सेकंड अगर बात करूँ तो इसको लगाने के बाद थोड़ी देर बाद थोड़ा थोड़ा सा ना किसी किसी टाइम, जैसे ऑयली वेदर है अभी, तो किसी टाइम ना ऐसे इचिक सी होने लग जाती है, बट ये सभी के साथ नहीं हो सकता। अ, कुछ एक इंग्रेडिएंट होते हैं जो सभी को सूट ना करते, तो ऐसा होता है। और अगर मैं इसको रिकमेंड करने की बात करूँ तो वैसे ये ऑल स्किन टाइप है, मैं इसे रिकमेंड करती हूँ, लेकिन oily more than oily skin वालों के लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट प्रेफरेबल नहीं है, और ड्राई स्किन वाले, कॉम्बिनेशन स्किन वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर इसको लगाने के बाद मैं कहूँ कि बहुत ज़्यादा ग्लो आ जाता है, तो ऐसी भी कोई ऐसी वाली बात भी इसके अंदर नहीं है कि ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग या फिर वाइट कास्ट ऐसा कोई टेक्सचर आपको देगा, ऐसा भी नहीं है। नॉर्मल एज ए क्रीम आप इसे अपने फेस पर लगा सकते हो हाइड्रेट करने के लिए, मॉइस्चराइज करने के लिए। बहुत ज़्यादा ब्राइटन इफेक्ट नहीं देता है, बहुत ज़्यादा ग्लोइंग इफेक्ट नहीं देता है। नॉर्मल एज ए क्रीम ये बिल्कुल सूटेबल है, ऑल स्किन टाइप है, तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। एंड इसको यूज़ करने के लिए आपको इसका थोड़ा सा अमाउंट लेना है। आपको फेस पे आप चाहो तो डॉट डॉट लगा के कर सकते हो, या जैसे भी आप अपने फेस पे लगाते हो, बस एक नॉर्मल हल्के हाथों से जेंटली मसाज करना है। बहुत ही जल्दी से ये स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाती है। एंड उसके बाद आपको छोड़ देना है। अगर आप मेकअप करते हो तो मेकअप कर सकते हो, मेकअप के अंदर भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, कोई ऐसा इशू नहीं है। और ये कोई स्टिकी या ऐसा ग्रीसी भी नहीं लगता है, लेकिन टिल दिस वेदर ये मुझे सिर्फ ऑयली लग रहा था। तो जो इसका ड्रॉबैक है वो मैंने आपको बता दिया, और जो इसके बेनिफिट्स है वो भी बता दिए। तो आई होप कि आपको ये मेरा रिव्यू अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, and thank you for watching. Bye bye, take care.